Tara, तुम हमारी भार्या होकर कायर बनाना चाहती हो हमें?
नहीं नहीं स्वामी, वीरों में वीर हैं आप। आपका सामना करने की शक्ति त्रिभुवन में किसी में नहीं।
दोस्तों, रामायण में जब भगवान श्री राम माता सीता और लक्ष्मण के साथ 14 वर्ष वनवास पर गए थे, तब उनकी मुलाकात कई योद्धाओं और ऋषि मुनियों से हुई थी। वनवास के दौरान माता सीता के अपहरण के बाद उनकी खोज में लगे श्री राम की भेंट बाली के भाई वानर राज सुग्रीव से हुई थी। बाली किष्किंधा का राजा था और उसकी पत्नी का नाम Tara था, जो कि एक अप्सरा थी। Tara एक रहस्यमयी अप्सरा थी। एक समय था जब Tara के पीछे तीनों लोकों में बहुत लड़ाइयाँ हुई थी। रामायण में Tara के बारे में वैसे तो कुछ खास नहीं बताया गया है, लेकिन अन्य ग्रंथ Tara की कथाओं से भरे हुए हैं। Tara के जन्म की कहानी बड़ी दिलचस्प है। पौराणिक कथा के अनुसार Tara का जन्म समुद्र मंथन के दौरान अन्य अप्सराओं के साथ हुआ था। सतयुग में देवताओं और असुरों द्वारा जब समुद्र मंथन किया गया था, तब चौदह मणियां प्राप्त हुई थीं। उनमें से एक मणि समुद्र मंथन के बाद अचानक से आसमान में उड़ने लगी और आसमान में जाते ही उस मणि ने एक सुंदर लड़की का रूप ले लिया और यही लड़की Tara थी। Tara दिखने में इतनी सुंदर थी कि वहां उपस्थित सभी नाग, गंधर्व, किन्नर और राक्षस Tara को पाने के लिए भाग उठे, लेकिन देवताओं ने उसी समय सबको रोका और कहा कि ये मणियां देवताओं की तरफ गिरी है, इसलिए इन मणियों पर और इनसे बनी चीजों पर सिर्फ देवताओं का ही अधिकार है। आपको बता दें कि उस समय देवताओं की तरफ से बाली भी देवताओं की मदद कर रहे थे ताकि समुद्र मंथन से निकलने वाला अमृत देवताओं को मिल सके। और दूसरा, बाली को उस मंथन में लाने का सबसे बड़ा कारण ये था कि बाली जिसके भी सामने जाते थे उसका आधा बल बाली के शरीर में आ जाता था। तो जैसे ही राक्षसों का बड़ा दल देवताओं की तरफ हमला करने आता था तो देवताओं की तरफ से बाली उनके सामने आकर खड़े हो जाते थे और देवता हर बार जीत जाते थे। जब मणि से Tara का आगमन हुआ तो बाली भी Tara की तरफ मोहित हो गए और उससे विवाह करने की इच्छा जताने के उद्देश्य से आगे बढ़े। लेकिन उसी समय वहां पर एक और बलवान उपस्थित था जिसे सुषेण के नाम से जाना जाता है। आपको बता दें कि सुषेण लंका में वैद्य थे और रावण के बहुत खास थे। सुषेण का कहना था कि वो Tara से शादी करेंगे, लेकिन बाली ने पूरी तरह से मन बना लिया था कि अब Tara को वही अपनी पत्नी बनाएंगे। अब वहां पर स्थिति ऐसी बन गई थी कि सुषेण और बाली आपस में भिड़ने पर उतर आए थे। तभी वहां पर भगवान विष्णु ने स्थिति को संभाला और कहा कि दोनों Tara के पास जाकर खड़े हो जाओ। श्रीहरि के आदेश के बाद बाली Tara के दाहिनी तरफ तो सुषेण उसके बाईं तरफ खड़े हो गए। कुछ समय बाद भगवान विष्णु ने कहा कि धर्म के अनुसार विवाह के समय कन्या के दाहिनी तरफ उसका होने वाला पति खड़ा होता है और बाईं तरफ कन्यादान करने वाला पिता खड़ा रहता है, जिसके अनुसार बाली को Tara का पति माना जाएगा।
समुद्र मंथन के बाद ब्रह्मा जी के आदेश अनुसार पंचकन्याओं का पूजन हुआ, जिसमें Tara को भी शामिल किया गया था। Tara के पास बहुत सारी शक्तियां थी, जिनसे वो किसी के भी मन की बात को जान सकती थी और किसी भी रूप को धारण कर सकती थी। Tara को एक वरदान था कि Tara हमेशा से ही एक कुंवारी लड़की रहेगी, मतलब कि जब भी Tara का पति Tara के साथ प्रणय लीला करेगा, उसके बाद ही Tara जैसे ही दोबारा सज संवर कर तैयार होगी तो वो फिर से एक कुंवारी लड़की की तरह हो जाएगी। दोस्तों, समुद्र मंथन के बाद बाली और Tara ने विवाह रचाया, जिसमें देवतागण भी उपस्थित थे। विवाह में बाली ने रावण को भी आमंत्रण दिया था, क्योंकि बाली ने रावण को एक युद्ध में बहुत मारा था और उसे हरा दिया था। बाली रावण को मार देना चाहता था, इसलिए रावण ने अपनी मृत्यु से बचने के लिए बाली से माफी मांगी और उससे मित्र बनने के लिए भीख मांगी थी। रावण जैसे ही Tara और बाली के विवाह में पहुंचा और जैसे ही उसकी नजर Tara पर पड़ी तो उसे देखकर रावण सब कुछ भूल गया। रावण का मन था कि वो तुरंत Tara को शादी से उठाकर ले जाए, लेकिन उसे अचानक ध्यान आया कि Tara अब बाली की पत्नी है। अगर उसने ऐसा किया तो बाली इस बार उसे मार ही डालेगा, इसलिए रावण ने अपना ध्यान वहां से हटाया। दोस्तों, Tara की खूबसूरती देखते हुए रावण ने बाली और Tara को लंका में भोजन का न्योता दिया, लेकिन बाली ने रावण की मनसा को जानते हुए और उसकी आंखों की अटकेलियां देखते हुए उसे मना कर दिया। इसके बाद बाली और Tara दोनों एक दूसरे के साथ रहने लगे। Tara एक कर्तव्य परायण, धर्म परायण और न्यायप्रिय स्त्री थी। Tara सुबह उठते ही अपनी दैनिक क्रियाओं से निर्वित होकर सबसे पहले तुलसी जी की पूजा करती थी और अपने पति के लिए लंबी उम्र मांगती थी। Tara भगवान बृहस्पति की पौत्री थी, इसलिए उस पर भगवान बृहस्पति की असीम कृपा थी। Tara एक पतिव्रता स्त्री थी, लेकिन Tara को नहीं पता था कि आने वाला समय उसके लिए और उसके पति के लिए बहुत कठिन होने वाला है। Tara को ये सब नहीं पता था, लेकिन फिर भी वो हमेशा भगवान की आराधना करती थी और भगवान से हमेशा अपने पति की रक्षा करने की प्रार्थना करती थी। भगवान Tara की प्रार्थना से खुश थे, लेकिन उन्हें आगे के लिए बहुत चिंता होती थी, क्योंकि आगे भगवान श्री राम के हाथों बाली का वध होना था। लेकिन अगर Tara इसी तरह पूजा आराधना करती रहती तो उसके पति को कोई नहीं मार सकता था, क्योंकि Tara एक पतिव्रता स्त्री थी। इसलिए देवताओं ने मिलकर एक षड्यंत्र रचा और बाली और उसके भाई के बीच एक गलतफहमी पैदा कर दी, जिसकी वजह से बाली सुग्रीव को गलत समझने लगा और बाली ने सुग्रीव को मारा और मारते मारते अधमरा कर दिया और सुग्रीव की पत्नी को अपने साथ ले गया और उसे अपनी दासी बनाकर रख लिया। Tara ने जैसे ही अपने पति बाली को दूसरी औरत के साथ देखा तो उसकी आंखों में आंसू आ गए। Tara ने पूछा कि आप अपने छोटे भाई की पत्नी को यहाँ क्यों लेकर आए हैं? इस पर बाली ने कहा कि अब से ये यहीं पर मेरी दासी बनकर रहेगी, मेरी सेवा करेगी और मैं इसका उपभोग करूंगा। ये सुनकर Tara रोने लगी और उसने बाली से कहा, हे स्वामी, क्या मैं आपकी सेवा के लिए कम हूँ या मेरा प्यार आपके लिए कम है?
आखिर बात क्या है? बाली ने गुस्से में अपनी पति को डांट दिया और उसे चुप रहने को कहा, लेकिन तारा ने बाली से कहा कि इस तरह अपने छोटे भाई की पत्नी को बलपूर्वक उठा लेना और उस पर गलत दृष्टि डालना धर्म के खिलाफ है, उसका अंजाम आपको भुगतना पड़ेगा, भगवान आपको कभी माफ नहीं करेंगे। मैं अभी भी कहती हूँ कि इसे तुरंत इसके पति के पास छोड़ आइए, भगवान आपको माफ कर देंगे। इतना सुनते ही बाली गुस्से से पागल हो गया और तारा की तरफ उसे मारने के लिए दौड़ा। तारा ये देखकर बहुत उदास हो गई और उसने भगवान की मर्जी समझकर सब स्वीकार कर लिया और बाली के अनुसार रहने लगी। लेकिन अभी भी उसने भगवान की पूजा आराधना को नहीं छोड़ा, क्योंकि वो अपने पति बाली से इतना प्यार जो करती थी। अगले दिन सुग्रीव बाली के घर के बाहर आया और अपने बड़े भाई को बुलाने लगा और कहने लगा कि मुझे मेरी पत्नी वापस कर दो। जैसे ही बाली ने सुग्रीव की आवाज को सुना तो बाली तुरंत बाहर निकला और सुग्रीव को मारने लगा। इस बार भी बाली ने सुग्रीव को बहुत मारा। सुग्रीव डर के मारे भाग गया और बाली के घर से काफी दूरी पर रहने लगा। उसी समय श्री राम लक्ष्मण के साथ सीता जी की खोज में भटक रहे थे। तभी उनकी मुलाकात सुग्रीव से हुई और राम जी ने सुग्रीव को अपनी परेशानी के बारे में बताया, जिसके बाद सुग्रीव ने उन्हें भरोसा दिलाया कि वो माता सीता का पता लगाने में उनकी मदद करेगा। साथ ही प्रभु श्री राम ने सुग्रीव को वचन भी दिया कि वो उसके बड़े भाई बाली का वध कर उसकी सहायता करेंगे। इसके बाद बाली और सुग्रीव के बीच भयानक युद्ध के दौरान राम जी छिपकर बाली को बाण मारते हैं और बाली की मृत्यु हो जाती है। जब ये बात तारा को पता चलती है तो वो दुख से व्याकुल हो जाती है और अपने पति के लिए बहुत विलाप करती है। बाली को छल से मारा गया था, ये जानकर तारा ने श्री राम को श्राप दिया कि आपने मुझसे मेरे प्राणनाथ के प्राण छीने हैं। मेरे प्राणनाथ मुझे अपने प्राणों से भी ज्यादा प्यारे थे। जिस तरह आपने मुझसे मेरी सबसे प्यारी चीज को छीना है, देखना आप भी अपनी सबसे प्यारी चीज को पाकर भी खो देंगे। और साथ ही तारा ने यह भी कहा कि जिस तरह आपने मेरे प्राणनाथ को छिपकर मारा है, उसी तरह अगले जन्म में आपको मेरे पति ही छिपकर मारेंगे। तारा के श्राप के मुताबिक भगवान राम ने पत्नी सीता को पाने के बाद भी खो दिया था। इसके साथ ही तारा ने यह भी कहा था कि अगले जन्म में श्री राम की मृत्यु बाली के हाथों होगी। मान्यता है कि अगले जन्म में श्री राम ने कृष्ण के रूप में जन्म लिया और उनकी मृत्यु शिकारी जरा के हाथों हुई। शिकारी जरा के रूप में बाली ने दूसरा जन्म लिया था। दोस्तों बता दें, बाली की मौत के बाद सुग्रीव को उसका राज्य मिल जाता है, लेकिन तारा बाली के वियोग में ही रहती है। कई कथाओं के अनुसार सुग्रीव तारा से विवाह कर लेते हैं, लेकिन वास्तविक जीवन में ऐसा कुछ नहीं हुआ था। असल में सुग्रीव का कहना था कि तारा मेरी भाभी माँ के समान है, इसलिए उन्हें जो सही लगता है वो उस चीज को करें। इसलिए तारा ने बाद में ऋषि वाल्मीकि की शरण को अपना लिया था, जिसके बाद तारा को गुरु माता की उपाधि प्रदान की गई थी। हालांकि कई पौराणिक कहानियों के अनुसार ये भी कहा जाता है कि तारा ने बाद में बाली की याद में अपनी जान दे दी थी और इस तरह तारा ने दुनिया को अलविदा कह दिया था।
तो दोस्तों, ये है बाली की पत्नी Tara के बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी। आपको कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही और वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पर सेट कर लें। धन्यवाद।